Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बनाएँगे SoojiKiBurfi. इसे बनाना बहुत ही आसान है और सिर्फ दो मेन इंग्रेडिएंट सूजी और चीनी से हमने इसे बनाया है। तो रेसिपी शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के लाल बटन को क्लिक करें, साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए मैंने एक कप सूजी ली है। ये मैंने बारीक वाली सूजी ली है। अगर आपके पास बारीक सूजी नहीं है तो आप थोड़ा सा मिक्सी में चला लें। बस इससे ये होगा कि बर्फ़ी का टेक्सचर बहुत ही स्मूथ आएगा। अब हमने गैस पर एक कढ़ाई रखी है। गैस की फ्लेम ऑन करेंगे और मीडियम रखेंगे। इसमें डालेंगे वन थर्ड कप देसी घी। वज़न से ये 85 ग्राम्स है। पाँच बड़े चम्मच मान के चलिए। अगर आपके पास मेजरिंग कप्स नहीं है तो आप कोई भी कटोरी सेट कर लें, उसी से सारा मेजरमेंट लें। ये देखिए घी मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें सूजी डाल देंगे। वज़न से ये 200 ग्राम से थोड़ी सी ज़्यादा है। अब इसे लगातार चलाते हुए हम लो फ्लेम पे 10 से 12 मिनट तक भूनेंगे। ये देखिए अच्छे से सूजी को भूनेंगे जब तक इसमें हल्का गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए। ये देखिए अच्छे से भून लिया है हमने इसे। अब हम इसमें one fourth cup desiccated coconut नारियल का बुरादा डालेंगे। इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। अगर आप नहीं डालना चाहते तो आप स्किप भी कर सकते हैं। इसे भी एक मिनट भून लेंगे। अब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे एक मिनट इस तरह से चलाने के बाद दूसरे बर्नर पर शिफ्ट कर देंगे। अब मैं मैंने ये छोटा सा पैन लिया है, इसमें हम चाशनी बनाएँगे। तो ये चीनी मैंने आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा ली है, थ्री फोर्थ कप। वज़न से ये 170 ग्राम है और इसमें आधा कप पानी डाल देंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। बर्फ़ी थोड़ी सी मीठी अच्छी लगती है, इसलिए मैंने थोड़ी सी ज़्यादा ली है। अब मीडियम फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए चीनी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। हमने इसकी एक तार की चाशनी नहीं बनानी है तो इसमें आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाल देंगे और दो पिंच इसमें मैं केसरी फूड कलर डालूँगी। इससे देखने में बहुत बढ़िया लगती है। अगर आप नहीं डालना चाहते तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब देखिए ये चाशनी बिल्कुल रेडी है। हमने इसकी तार वार नहीं बनाई है, बस चीनी को मेल्ट होने के बाद एक बॉयल आने तक हमने इसे पकाया है। अब हम ये सूजी जो हमने भून कर रखी थी इसमें धीरे धीरे करके ये चाशनी डाल देंगे। अब हम गैस की फ्लेम ऑन करेंगे और मीडियम पर रखेंगे और इसे लगातार चलाते हुए हमने तब तक पकाना है जब तक कि ये अच्छे से गाढ़ी ना हो जाए।
और डो फॉर्म में ना आ जाए। ये देखिए, इकट्ठी होकर क्या करेगी ये? कढ़ाई को छोड़ने लगेगी। जमने वाली कंसिस्टेंसी तक हमने इसे पकाना है। दो से तीन मिनट में ये अच्छे से, ये देखिए, इस तरह से हो जाएगी। कढ़ाई को भी छोड़ रही है और डो फॉर्म में भी आ गई है। अब हम गैस की फ्लेम ऑफ करके इसे एक मिनट इस तरह से चला लेंगे। कढ़ाई अभी बहुत गर्म है। अब मैंने एक ट्रे ली है जिसे बटर पेपर से अच्छे लगाकर अच्छे से ग्रीस कर लिया है। इसमें हम इसे ट्रांसफ़र कर देंगे। ये देखिए, आप कोई भी प्लेट या थाली ले सकते हैं जिसे अच्छे से घी से ग्रीस करके उसमें बर्फ़ी जमा सकते हैं। अब हम ये बर्फ़ी का मिक्स इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। ये देखिए, इस तरह से ये मैंने ये ट्रांसफ़र कर लिया और इसे स्पैचुला की हेल्प से हम इस तरह से स्प्रेड कर लेंगे। आप इसमें मिल्क पाउडर का यूज़ भी कर सकते हैं। बनाते वक्त आप इसमें दो से तीन बड़े चम्मच मिल्क पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट बहुत बढ़ बढ़ जाता है। आप इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं बनाते वक्त, बट मैं इसे थोड़ा सा ऊपर से ये देखिए इस तरह से गार्निश करूँगी। काजू और बादाम थोड़े से मैंने क्रश करके लिए हैं। आप इसमें पिस्ता, चिरौंजी कुछ भी यूज़ कर सकते हैं अपनी चॉइस का। इस तरह से चारों तरफ अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। तो देखा आपने, इसे बस दो मेन इंग्रेडिएंट्स सूजी और चीनी से हमने कितनी आसानी से इसे बनाया और ये खाने में बहुत ही TASTY होती है। स्पैचुला की हेल्प से थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे। आप चाहें तो इस तरह की एक कटोरी भी ले सकते हैं। इसे बैक साइड से इस तरह से प्रेस कर लेंगे, ये देखिए, और स्मूथ कर लेंगे। अभी अच्छे से स्मूथ हो चुकी है ऊपर से। अब हम इसे इसी तरह से छोड़ देंगे दो घंटे के लिए सेट होने के लिए। ये देखिए, डेढ़ घंटा हो चुका है और ये अच्छे से सेट हो चुके हैं। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं और इसके पीसेस कट कर लेते हैं। ये देखिए, अब मैं इसके स्क्वायर पीसेस कट करूंगी। तो मैं इक्वल इसके इस तरह से पहले निशान बना लेती हूँ। आप इसे किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। तो ये मैंने इसके स्क्वायर पीसेस कट करने हैं इस तरह से। ये देखिए कितनी इजीली कट रही है, बहुत ही सॉफ्ट बनी है ये। जैसे जैसे ये ड्राई होती जाती है वैसे वैसे ये क्रंची होती जाती है। आप इसे दो महीने तक एंजॉय कर सकते हैं, किसी भी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। और इसे बनाना बहुत ही आसान है। मैं आपको इसके पीसेस निकाल के दिखाती हूँ। अभी भी ये थोड़ी सी सॉफ्ट है, जैसे जैसे ये ड्राई होती जाएगी बहुत ही क्रंची हो जाती है। तो चलिए इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं।
ये देखिए, SoojiKiBurfi हमारी रेडी है। इसे बनाना बहुत ही आसान है, खाने में ये बहुत ही TASTY होती है। आप ज़रूर इसे एक बार घर पे ट्राई करें। आप इसे बनाते वक्त इसमें मिल्क पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, दो बड़े चम्मच। डेसिकेटेड कोकोनट जो हमने ऐड किया उससे इसका टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। अगर आप नहीं डालना चाहते तो आप स्किप भी कर सकते हैं। आप इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपको ये recipe पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.